चमोली के आपदा प्रभावित क्षेत्र रैणी और तपोवन में राहत बचाव और खोज अभियान लगातार जारी है। यहां जिला प्रशासन की देखरेख में आर्मी, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीम लापता और टनल में फंसे लोगों को निकालने के लिए दिन रात जुटी है। आज रैणी और मैठाणा गांव से एक एक शव मिले हैं। सूचना मिलने तक अब तक कुल 38 लोगों के शव मिल चुके हैं। एक लोग अब भी लापता हैं। उत्तराखंड पुलिस के प्रवक्ता नीलेश आनंद भरणे ने बताया कि चमोली के विभिन्न स्थानों से 18 मानव अंग भी बरामद किए गए हैं। सभी शवों और मानव अंगों की डीएनए सैम्पलिंग की जा रही है। अब तक तेईस शवों और 10 मानव अंगों का अंतिम संस्कार किया गया है। वहीं रैणी और तपोवन की आपदा में मृतकों के परिजनों को चार चार लाख की सहायता राशि भी दी जा रही है। विपरीत परिस्थितियों के बावजूद टनल के अंदर से मलबा निकालने का काम लगातार जारी है। रैणी क्षेत्र में मलबे में लापता लोगों की तलाश के लिए जिला प्रशासन ने आरडब्ल्यूडी के अधिशासी अभियंता और तहसीलदार के नेतृत्व में एक टीम बनाई है। ये टीम पुरानी तस्वीरों के आधार पर और स्थानीय लोगों की मदद से ऋषिगंगा पावर प्रोजेक्ट में काम करने वाले लोगों की तलाश में जुटी है। तपोवन में गौरीशंकर मंदिर के नजदीक अप्रोच रोड बनाई जा रही है ताकि पोकलैंड मशीन को नीचे उतारकर वहां मलबे में दबे लोगों की तलाश की जा सके। एनडीआरएफ के कमांडेंट पीके तिवारी ने बताया कि आपदा के छठे दिन भी सभी एजेंसी मिलकर राहत बचाव कार्य में जुटे हुए हैं। चमोली जिला प्रशासन ने बताया कि आपदा से प्रभावित सभी तेरह गाँव में पहले दिन से ही हेली सेवा से राहत सामग्री पहुंचाई जा रही है। आईटीबीपी और उत्तराखंड एसडीआरएफ के जवान लगातार दुर्गम प्रभावित क्षेत्रों में राशन और अन्य आवश्यक वस्तुएं उपलब्ध करा रहे हैं। क्षेत्र में चार मेडिकल टीम की तैनाती की गई है, जो विभिन्न जगहों पर कैंप लगाकर स्वास्थ्य परीक्षण कर रही है। बीमार और गर्भवती महिलाओं को भी हेली सुविधा मुहैया कराई जा रही है। लापता लोगों के बारे में उनके परिजनों को जानकारी दी जा रही है। साथ ही उनके भोजन और आवास व्यवस्था के लिए तपोवन में हेल्प डेस्क काउंटर और राहत शिविर भी लगाया गया है। चमोली के जिलाधिकारी ने बताया कि मरीन कमांडो की एक टुकड़ी भी श्रीनगर डैम के आसपास खोजबीन कर रही है। भारतीय वायुसेना का चिनूक हेलीकॉप्टर भी आपदा में भारी सामान लाने में मददगार साबित हो रहा है। आज चौथी बार जोशीमठ हेलीपैड पर रेस्क्यू टीम, ड्रिल उपकरण और मशीनों के साथ चिनूक लैंड हुआ। आपदा प्रभावित जुगजू गांव में एनटीपीसी के पैदल वैकल्पिक पुल से आवाजाही शुरू कर दी गई है। तपोवन से गैर और भंग्यूल गांव के लिए ट्रॉली से सामान पहुंचाया जा रहा है।